आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं prime TV. Nagar Nikay Chunav के पहले चरण में आज 37 जिलों में वोट डाले जा रहे हैं। इस चरण में कुल 7,992 पदों के लिए चुनावी रण में उतरे 44,226 उम्मीदवारों का भाग्य ईवीएम और मतपेटिकाओं में बंद हो जाएगा। मतदान सुबह से ही शुरू हो गया है, जो शाम 6 बजे तक चलेगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मतदान शुरू होते ही गोरखपुर में अपना वोट डाला। बता दें कि सीएम योगी ने सबसे पहले मतदान किया है। निकाय चुनाव के पहले चरण का आज मतदान हो रहा है, जिसको लेकर मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं और सुबह से ही मतदान केंद्र में पहुंचे हुए हैं। बता दें कि मतदान केंद्रों में मतदाताओं की लंबी कतारें देखने को मिल रही हैं। वहीं प्रशासन की तरफ से चुनाव को देखते हुए व्यापक तैयारियां भी की गई हैं, सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। बता दें कि निकाय चुनाव की लड़ाई बेहद ही दिलचस्प मानी जा रही है। कोई भी पार्टी, कोई भी दल अपना कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाहती। बता दें कि निकाय चुनाव के लिए पहले चरण की वोटिंग शुरू हो गई है। आज 4 मई है, जिसको लेकर पहले चरण की वोटिंग शुरू हो गई। आपको बता दें 11 मई को दूसरे चरण की वोटिंग होगी। दो चरणों में निकाय चुनाव हो रहे हैं। प्रत्येक चरण में 9 मंडल में चुनाव हो रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि 13 मई को मतगणना होगी और रिजल्ट सामने आ जाएगा। बता दें नगर निगम में ईवीएम का उपयोग किया जा रहा है, वहीं बाकी निकायों में मतपेटिका के जरिए वोटिंग हो रही है। साल 2000 के मुकाबले इस बार 96 लाख मतदाता 14,684 पदों के लिए वोट डालेंगे। और हमारे साथ इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ कुछ मेहमान भी जुड़ चुके हैं। हमारे साथ विवेक पांडे सपा से जुड़े हुए हैं और अश्वनी शाही बीजेपी से जुड़े हुए हैं और चंद्रेश सिंह कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है prime TV में। अश्वनी शाही जी, चर्चा की शुरुआत मैं आपसे करना चाहूंगी। आपके द्वारा जिस तरह से प्रचार प्रसार किया गया, जमकर रैलियां की गई, सभा को संबोधित किया गया, आज पहले चरण की वोटिंग हो रही है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए मयूरी जी, मैं सर्वप्रथम आपके माध्यम से सभी मतदाताओं का अभिनंदन करते हुए उनसे आग्रह करता हूं कि अपने घरों से निकलें, ज्यादा से ज्यादा मतदान करें, जिससे उत्तर प्रदेश की जो भी आशा और अपेक्षा है, जो भी प्रत्याशी के पक्ष में उनको मतदान करना है वो निकले, मतदान करें और अपनी आशा अपेक्षाओं पर उनको खरा उतरने के लिए एक मौका दें।
दूसरी बात, उत्तर प्रदेश में ये चुनाव हो रहा है।
जी
उत्तर प्रदेश के चुनाव में हम लोग सर्वाधिक समय से सर्वाधिक मेयर के पदों पर आसीन भारतीय जनता पार्टी रही है। हम उसको फिर से आगे बढ़ाने का काम करेंगे और जो बढ़े हुए नगर निगम के मेयर का पद है उसको भी जीतने का पूरा काम भारतीय जनता पार्टी करेगी। और समाजवादी पार्टी, जिसको बहुत सी जगहों पर इनको प्रत्याशी भी नहीं मिले हैं कि चुनाव में ये लड़ा पाए, आज ये स्थिति हो गई है, उनको हम ये कहेंगे कि शिकस्त देकर फिर से परचम लहराएंगी भारतीय जनता पार्टी और भारत आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश के नगर निगम पर फिर से भारतीय जनता पार्टी का कब्जा होने जा रहा है।
जी विवेक जी, आपने अश्वनी जी को सुना, उनका साफ तौर पर कहना है कि एक बार फिर से हम परचम लहराएंगे। पिछली बार आपका नगर निगम की मेयर सीट पर खाता तक नहीं खुला था, अब की कहां देख रहे हैं अपने आप को?
देखिए, पहले तो पूरे मंच को मैं सहृदय बहुत ही धन्यवाद देके अनुमोदन के साथ प्रणाम समर्पित करता हूं और दुख और संवेदना व्यक्त करता हूं वीरेंद्र कुमार मित्तल, जो कि एक चुनाव अधिकारी थे, जिनकी की मृत्यु अपने ही चुनाव प्रक्रिया को संपादित करते हुए मतदान केंद्र पे हो गई।
जी
इससे कम से कम इनके विकास की स्वास्थ्य सेवाओं की पोल तो खुल गई कि एक चुनाव अधिकारी जिसने दम तोड़ दिया हार्ट अटैक के कारण, अगर आधुनिक एम्बुलेंस वहां उपलब्ध होती जो कि समाजवादी सरकार ने दी थी, तो मुझे लगता है उनकी जान बचाई जा सकती थी। अश्विनी भाई हमारे बड़े भाई हैं, मार्गदर्शक भी हैं, उनकी बातों को मैं कभी भी अन्यथा नहीं लूंगा। भाई देखिए, राजनीति का सबसे बड़ा एक जो संदेश है वो यही है कि हमेशा उत्साहित रहना, आशावादी रहना।
जी
लेकिन सबसे बड़ी बात तो आज यहाँ पे एक सवाल उठाना चाहता हूं मैं, मुझे उम्मीद है कि इसका सकारात्मक जवाब आएगा और मंच पे उपस्थित लोग भी इस पे थोड़ा समायोजन करेंगे।
हम्म हम्म
मेयर चुनाव के लिए 40 लाख रुपए का बजट है, नगर पालिका चेयरमैन के लिए 9 लाख रुपए का, पंचायत अध्यक्ष के लिए 2.5 लाख, पालिका पार्षद के लिए 2 लाख और पार्षद पंचायत के लिए 50,000। तो ये जो हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं भाजपा के, जिसमें कि योगी जी फायर ब्रांड बन के लगातार धुआंधार एक एक दिन में 5-5 रैलियां कर रहे हैं, इस हेलीकॉप्टर का बजट किस मतदाता के अनुसार जा रहा है, मुझे जरा इसको स्पष्ट कीजिएगा। और इलेक्शन कमीशन इसका संज्ञान क्यों नहीं ले रहा? क्योंकि एक घंटे के हेलीकॉप्टर का खर्चा 6 लाख से लेकर 32 लाख के आसपास है। डबल इंजन का अगर हेलीकॉप्टर है तो 32 लाख है और सिंगल इंजन का है तो उसमें 4 सीटर 2 सीटर का 6 लाख से लेकर 12 लाख के बीच में है एक घंटे का। और यहाँ तो 5-5 रैलियां एक दिन में हो रही हैं। जायज भी है, सड़क पे सांड घूम रहे हैं, सड़क पे चलने योग्य तो है ही नहीं, वो तो योगी जी समझ ही रहे, तो हवा में ही चलना पड़ेगा, हवा हवाई बातों से ही परोसना पड़ेगा। निकाय चुनाव, गली मोहल्ले के चुनाव में इतिहास में पहली बार हेलीकॉप्टर उड़ रहे हैं और इसके लिए मैं इनको शुभकामनाएं दूंगा, क्योंकि भाई अहंकार और कहीं ना कहीं सत्ता का धन बल दुरुपयोग, इलेक्शन कमीशन ने तो आंखें बंद कर ली की है, नहीं तो इलेक्शन कमीशन नोटिस दे देता, कम से कम पूछ लेता हेलीकॉप्टर का बजट कौन उठा रहा है, खर्चा कौन उठा रहा है, और खर्चा उठा रहे हैं तो किस आधार पर उठा रहे हैं, क्योंकि सभी प्रत्याशियों के लिए एक बजट की सीमा तय की
ठीक है, अश्वनी जी से जवाब ले लेते हैं।
जी
गई है।
जी अश्वनी जी, आपने विवेक जी को सुना, उन्होंने
तो पहली बात तो ये चुनाव निष्पक्ष नहीं है।
जी
हेलीकॉप्टर के बजट को लेकर आपसे सवाल किया है।
जी जी, दो बातें मैं कंफर्म करना चाहता हूं। पहला तो हमें लगता है विवेक भाई को हेलीकॉप्टर के किराए के बारे में नहीं पता। 32 लाख रुपए में जो है आजकल बहुत बड़े बड़े चार्टर प्लेन मिल जाते हैं। विवेक भाई, हेलीकॉप्टर
नहीं, मैंने कहा 6 लाख से 32 लाख, आपने मेरी पूरी बात नहीं सुनी।
का भाड़ा बहुत कम होता है।
6 लाख से 32 लाख, डबल इंजन का हेलीकॉप्टर है तो 32 लाख तक उसका खर्चा जा रहा है, अन्यथा 6 लाख से इसका प्रति घंटे के हिसाब से किराया है।
नहीं, डबल इंजन और ठीक है। अब विवेक भाई थोड़ा सुन लीजिए।
जी जी।
दूसरा ये है कि भारतीय जनता पार्टी हो, सपा हो, कांग्रेस हो, जिसकी सरकार होती है, माननीय मुख्यमंत्री का एक प्रोटोकॉल होता है। उस प्रोटोकॉल में अगर वो हेलीकॉप्टर से जा रहे हैं कहीं से भी, तो उस पर सवाल उठाना इसलिए नहीं है, उचित है कि माननीय मुलायम सिंह यादव जी एक साधारण अध्यापक थे, उसके बाद उनके वो मुख्यमंत्री हुए, उनके पुत्र मुख्यमंत्री हुए, और आज कहीं भी जाते हैं अखिलेश जी तो हेलीकॉप्टर ही छोड़िए, प्राइवेट चार्टर प्लेन से जाते हैं, जिसका भाड़ा बहुत ज्यादा होता है।
<laughs>
वो किस निधि से आता है, कहाँ से आता है, ये भी विचारणीय प्रश्न है। लेकिन हाँ, चुनाव के बारे में अगर माननीय मुख्यमंत्री जी के अलावा कोई दूसरा कोई अगर चला हो तो उस पर यह सवाल किया जा सकता है कि चलो भाई ये नेता भी इनके जा रहे हैं, पार्टी के अध्यक्ष अगर जा रहे हो तो
व्यक्तिगत यात्रा को पार्टी वहन करती है, मैं बता रहा हूँ, व्यक्तिगत यात्रा को पार्टी वहन करती है अश्विनी भैया। लेकिन यहाँ योगी जी प्रचार किसका कर रहे हैं? राजनीतिक दल का, कि मुख्यमंत्री होते हुए जो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहा है सरकारी
ठीक है
बताइए।
खर्चे पे हो रहा है।
जी, ठीक है
देखिए विवेक भाई सुनिए, दोनों लोग एक साथ बोलेंगे तो वो नहीं होगा। पार्टी अध्यक्ष जी अगर कहीं गए हो, पार्टी महामंत्री कोई कहीं गया हो तो बताइए।
नहीं, मैं आपको जवाब दे रहा था, आपने पूछा व्यक्तिगत यात्रा का खर्चा पार्टी वहन करती है।
चलिए ठीक है, मैं कह तो रहा हूं कि पार्टी
जी, ठीक है, ठीक है सर, आपके पास आऊंगी मैं। ठीक है, हमारे साथ चंद्रेश जी जुड़े हुए हैं कांग्रेस से। सर, आज निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है। आपने 2017 में जो आप चाहते थे प्रदर्शन करना वो नहीं हो पाया था, अब की अपने आप को कहाँ देख रहे हैं?
निकायों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। महात्मा गांधी जी ने शासन के विकेंद्रीकरण के तहत एक सपना देखा था, जिसको संविधान निर्माताओं ने आर्टिकल 40 में स्टेब्लिश करने का काम किया, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत। उसके बाद उस सपने को साकार करने के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने देश को 3 टियर पंचायत का मॉडल दिया, जिसकी शुरुआत राजस्थान के नागौर जिले से हुई। उसके बाद देश के तमाम राज्यों में 3 टियर पंचायत, 2 टियर पंचायत, पश्चिम बंगाल में तो 4 टियर पंचायत है।
मेरा बुलाना है, मेरा।
राजीव गांधी जी ने पंचायतों को सशक्त करने के लिए अनेक कदम उठाए और कांग्रेस पार्टी की सरकार ने 73वें और 74वें संविधान संशोधन द्वारा संवैधानिक दर्जा देने का कार्य किया। निकायों के अंदर 18 विषय आते हैं और जब मतदाता वोट करने जाएंगे तो मैं मतदाताओं से अपील करता हूं कि वो समीक्षा करें कि उन 18 विषयों में से कितने विषयों पर कार्य हुआ। पिछले 20-25 सालों में पंचायतों को, निकायों को सपा, बसपा और भाजपा की मिलीजुली सरकारों ने भ्रष्टाचार का अड्डा बना दिया और कांग्रेस पार्टी प्रत्येक वार्ड में, नगर निगम में चुनाव मजबूती से लड़ रही है।
महानगर में चुनाव मजबूती से लड़ रही है और जनता का ध्यान लगातार जनहित के मुद्दे पर आकर्षित कर रही है। इस समय सबसे बड़ा जो मुद्दा है, सफाई का मुद्दा है, स्वच्छता से संबंधित नाली की समस्या है, सड़क की समस्या है, पानी निकासी की समस्या है, पानी जमाव की समस्या है, कचरा प्रबंधन, गली और मोहल्ले में आवारा कुत्ते और छोटे जानवर की समस्या है, मच्छर और मलेरिया की समस्या है। यदि पंचायतों में निसंदेह ईमानदारी से कार्य हुआ होता तो ये समस्या ज्यों की त्यों नहीं बने होते। हर साल मच्छर और मलेरिया से हजारों लोग मरते।
सर, आप हर चुनाव में ये सब तमाम मुद्दों को लेकर उठते हैं, फिर चाहे सुन लीजिए, फिर चाहे वो लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव हो या कोई भी लोकल बॉडीज चुनाव हो, लेकिन कहाँ चूक हो जा रही है?
तो सबसे पहले तो मैं उत्तर प्रदेश की सामान्य जनता से, मैडम सुन लीजिए, सबसे पहले बता रहा हूं मैडम वही बात कि सबसे पहले तो हम जनता से अपील करेंगे कि वो घरों से निकलें और बढ़ चढ़कर वोट में, मतदान में भाग लें, अधिक से अधिक वोट करें। और दूसरी बात कि जनहित के मुद्दे पर वोट करें, जो ईमानदार और योग्य प्रत्याशी हो उसे वोट करने का कार्य करें। ये स्थानीय चुनाव है, यहाँ पर लोकल मुद्दे हावी होते हैं और लोकल मुद्दे के आधार पर वोट पड़ रहा है और जनता ने सपा, बसपा, भाजपा सबको देख लिया है। तो मेरी अपील है कि चूंकि पंचायती राज संस्थाएं कांग्रेस की देन है और इनको सशक्त मजबूत बनाने के लिए कांग्रेस ने अनेक कदम उठाए, तो इस बार उत्तर प्रदेश की जनता परिस्थिति को भांपते हुए, समझते हुए कांग्रेस के प्रत्याशियों को वोट कर रही है और इस बार निकायों में हम सरकार बनाने में सफल होंगे, ऐसी हमारी अपेक्षा है और जनता से ऐसा हमारा अपील भी है।
तो अश्वनी जी, आपने चंद्रेश जी को सुना, उनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार हम अच्छा प्रदर्शन करेंगे और जो अन्य सरकारें हैं उन्होंने भ्रष्टाचार का अड्डा बना दिया है।
देखिए मयूरी जी, कांग्रेस के वक्ता के रूप में बोलते हुए चंद्रेश जी ने जो कहा एकदम बढ़िया है। इसके पहले इनकी राष्ट्रीय महासचिव भी आई थी और लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा दिया और उत्तर प्रदेश में वोट परसेंट घट के 2% से भी कम हो गया। तो कांग्रेस को उत्तर प्रदेश में अब कोई भी गंभीरता से नहीं लेता है और हो सकता है कि हमारे चंद्रेश भाई भी गंभीरता से न लें, लेकिन अब पार्टी के प्रवक्ता होने के नाते तो उनका जो है पक्ष रखना उनका काम है। समाजवादी पार्टी जो कि हमारी प्रमुख विपक्षी पार्टी है मयूरी जी, उसको भी इस चुनाव में बड़ी हताशा का सामना करना पड़ा है। उसके प्रत्याशी ही नहीं मिले हैं कई वार्डों में, उत्तर प्रदेश के काफी जगहों पर उनको प्रत्याशी नहीं मिले हैं। उत्तर प्रदेश में उनको जो लोग चुनाव लड़ रहे हैं, कई जगह रालोद के साथ इनका गठबंधन है, आमने सामने रालोद के साथ भी लड़ रहे हैं, तो ये जनता के साथ छलावा है। एक तरफ गठबंधन, मैं नाम बता सकता हूँ, बिजनौर है, मवाना है, नहटौरा है, नूरपुर है, धामपुर है, चांदपुर है, काफी। यहाँ तक कि मेरठ में मेयर का भी जो है सामने पर्चा भरा था, शायद बाद में वापस लिया है नहीं लिया मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन दोनों पार्टियों ने पर्चा भर दिया था। तो कहने का मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी ही है जो कि निर्विवाद रूप से सब जगह चुनाव लड़ रही है और पूरे प्रदेश में हमारे कार्यकर्ता माननीय मुख्यमंत्री जी, जिसको अभी विवेक भाई ने भी कहा कि चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लेकिन अखिलेश यादव जी 2, 4, 5 जगहों को छोड़ दिया जाए उसके बाद घर से बाहर नहीं निकले हैं, न इनके कार्यकर्ता निकले हैं। तो अब वो देखना है कि जैसे हम लोगों ने इतने नगर निगम पर कब्जा करके जनता के आशीर्वाद से रखा है, उसको हम लोग रिटेन करने का काम करेंगे और समाजवादी पार्टी का खाता फिर से नहीं खुलेगा। कांग्रेस का तो प्रवीण एरन नाम मैं लेकर कह रहा हूं कि वो बरेली में हुआ करते थे, उसके बाद महापौर की बात ही छोड़ दीजिए, तो कांग्रेस का तो नाम नहीं लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को महापौर नहीं मिलने जा रहा है इस चुनाव में भी। और जनता फिर से योगी आदित्यनाथ जी को नेता मानकर सभी नगर निगम पर महापौर भारतीय जनता पार्टी का बैठाने जा रहा है।
तो विवेक जी, आपने अश्वनी जी को सुना, उनका कहना है कि सपा को प्रत्याशी नहीं मिले हैं, ये जनता के साथ छलावा है, आपको महापौर नहीं मिल रहा है।
भाई <laughs> मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बताऊं, देखिए राजनीति का मैंने अभी एक वक्तव्य दिया था कि राजनीति का मतलब यह है कि कम से कम आदमी मनोबल मजबूत होता है उसका हमेशा। वो जानता है कि वो हार रहा है या विषम परिस्थितियों में है, लेकिन वो हमेशा अवसरवादी और हमेशा उत्साहित रहता है। अब हमारे बड़े भाई हैं अश्विनी भाई, वो जो कहेंगे ठीक है, सर्वमान्य, लेकिन बात तो सत्य है कि भाई पीलीभीत में इनकी जो अग्रवाल जी हैं प्रत्याशी, उनका विरोध तो इन्हीं के जो खेमे से विरोध करके बाहर निकले हैं, निर्दलीय लड़ रहे हैं, उन्होंने विरोध कर दिया, पूरी तरह से वापस कर दिया उनको पैदल। निषाद पार्टी, और सबसे बड़ी बात है कि अपना दल, चोपन नगर पंचायत, कैंपियरगंज, मदनपुर, कप्तानगंज, गोला बाजार, बदलापुर, जफराबाद, कई जगह ऐसी है जहां पे कि ये भी आमने सामने लड़ रहे हैं। तो ये स्थिति देखिए गठबंधन के साथ होती है। क्षेत्रीय दल अपने अस्तित्व को बचाने के लिए क्षेत्र में अपने, क्योंकि वो क्षेत्र में सीमित दल होते हैं, तो वो अपने प्रत्याशियों को उतारते हैं और ये उनका धर्म है, उतारना भी चाहिए, उनकी मजबूती दिखती है इससे। मैं इसको हतोत्साहित नहीं मानता। मैं तो ये पूछूंगा कि अगर समाजवादी पार्टी को इतना कमजोर आंक रहे हैं तो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों को तोड़ करके अपनी पार्टी में लाने की आवश्यकता क्या थी भाई? क्या आपके पास योग्य कार्यकर्ता नहीं थे? अश्विनी भाई जैसे दिग्गज जहां बैठे हो वहां पे अगर भाजपा दूसरे के पार्टी के प्रत्याशियों को चुनाव में उतार रही है, इसका मतलब उसे अपने कार्यकर्ताओं पे भरोसा नहीं है, क्योंकि जो वोट मिलेंगे वो तो उसी चेहरे पे मिलेंगे जो समाजवादी पार्टी से इतने साल पोषित किया है। चलिए ठीक है, ये तो आरोप प्रत्यारोप की बात है। मैं तो ये सवाल उठाऊंगा आज की ये 2 दिन की बारिश जो हुई है, क्या प्रकृति भी आशीर्वाद दे रही है इस बार हमें? प्रकृति ने भी क्या पूरा सत्य सामने कर दिया नगर पालिका का भाजपा के?
तो सर, 17 मेयर सीटों पर चुनाव हो रहा है, कितनी सीटों पर अपने आप को देख रहे हैं?
देखिए मैं आकलन नहीं करता कभी भी, मैं जल्दबाजी में आकलन, क्योंकि अभी एक बजा नहीं है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो कर रही है, उनको तो पूरा विश्वास है सर।
मेरी बात आ जाए, हाँ, मेरी बात आ जाए। अभी 1 बज रहा है, चुनाव के प्रतिशत बढ़ने दीजिए, अभी उतार चढ़ाव चल रहा है।
हम्म हम्म
जल्दबाजी में कोई आकलन करना, उसके बाद मुंह की खाना, ये मतलब थोड़ा सा अपने मुंह मियां मिट्टू बनने जैसी बात मैं नहीं करता।
हम्म
भाई देखिए, दम तो तब होता है जब विरोधी खेमा आपकी तारीफ करे। जैसे आदरणीय देखिए ना बृजभूषण जी ने देखिए कैसे अखिलेश यादव जी की तारीफ की है। दम तो तब माना जाता है जब विरोधी खेमा भी आपकी तारीफ करे। उसे कहते हैं अपने आप को स्थापित करना, स्टैब्लिश करना, लोगों की नजर में एक स्थान प्राप्त करना। मैं अपने मुंह से अपने मुंह मियां मिट्टू बनूं वो मुझे नहीं पता। बाकी जहां ये चुनाव है, ये चुनाव जो है जनाधार जो है, ये गांव ग्रामीण का चुनाव है, ये उन युवाओं का चुनाव है जिनके साथ छलावा किया गया है, सरकारी नौकरियों के नाम पे जिनको भ्रमित करके केवल समय काटा गया है, जिनको धोखा दिया गया, जिनके भविष्य को अंधकार की तरफ ढकेला गया। अभी थोड़ी देर में सारी स्थिति स्पष्ट हो जाएगी, 3 बजे तक रुक जाइए, सब प्रतिशत सामने आने लगेंगे कि किस जगह पे कितना जनाधार और कितना चुनावी प्रतिशत बढ़ता है।
जी ठीक। हम्म
हाँ, लेकिन एक चीज अच्छी है, मैं तारीफ करूंगा उत्तर प्रदेश की जनता को कि इस बार चुनाव के जो रुझान आ रहे हैं प्रतिशत के हिसाब से, मुझे लगता है कि इस बार वोट प्रतिशत बढ़ेंगे और लोग आएंगे घरों से बाहर निकल के, क्योंकि लोग त्रस्त है महंगाई से, बेरोजगारी से, शिक्षा से, चिकित्सा से, हर मुद्दे पे भाजपा फेल है।
हम्म हम्म हम्म
आप शिक्षा की बात करिए, 40 गुना से लेकर के 60 गुना तक फीस वृद्धि की गई है, स्कूल किताबों में दलाली चल रही है बाकायदा, और सरकार उनको पोषित कर रही है।
हम्म हम्म
सबसे बड़ी बात है, प्राथमिक विद्यालय जो सरकारी विद्यालय थे 2020 की शिक्षा नीति के तहत उनको भी उठा के प्राइवेट विद्यालयों को गोद दे दिया।
हम्म
बच्चे पढ़े तो कहाँ पढ़े भाई? मध्यम वर्गीय और निचले स्तर के जो बच्चे हैं वो कहाँ पढ़ने जाएंगे? तो नगर निकाय का चुनाव तो है, बिल्कुल सत्य है। दूध दही पे जीएसटी लगाने वाले पहली बार इतिहास में जहां दूध की गंगा जिस देश में बहती थी, ये पूछते हैं 70 साल के कार्य।
हम्म
मुझे कहना नहीं चाहिए, कांग्रेस के प्रवक्ता बैठे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जो 70 साल में इन्होंने किया, 7 साल में आपने उसको खत्म कर दिया, और आप सवाल पूछने के हकदार भी हैं।
हम्म
ये सबसे बड़ा आश्चर्य लगता है मुझे देख करके। जमीन पे योगी जी चलते नहीं, क्योंकि जमीन पे सांड टहल रहे हैं, सांडों को हटाने की नीयत नहीं, कुत्तों से जनता को बचा नहीं पा रहे हैं। नगर निगम का काम है कुत्तों के लिए व्यवस्था करना, कुत्तों का टीकाकरण करना। लगातार आगरा से लेके कई क्षेत्र में देखिए कुत्ते शिकार कर रहे हैं, आवारा कुत्ते, लेकिन नगर निगम सोया है। हाउस टैक्स में इतना बड़ा भ्रष्टाचार हुआ। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में पीने के पानी में मिट्टी आ रही है, बालू आ रही है, लेकिन नगर निगम पे ये मजबूत है, इन्होंने बहुत विकास किया। वो विकास बस दिखता नहीं है, कागजों पे दिखता है विकास। सबसे बड़ी समस्या ये है। मेट्रो जितनी अखिलेश जी ने चलाई थी उसके आगे मेट्रो ये बढ़ा नहीं पाए।
लेकिन जनता ने तो मौका दिया सर।
मोदी
अश्वनी जी,
देखिए मयूरी जी,
जी के संसदीय क्षेत्र में 100 करोड़ का बजट दिया गया था मेट्रो को, जिसको इन्होंने रोपवे योजना में परिवर्तित किया। बताइए वो रोपवे कहाँ चल रहा है, मुझे एक बता दीजिए कहीं।
विवेक भाई जी मैं देता हूँ।
अश्वनी जी जवाब ले लेते हैं, सुन लीजिए।
विवेक जी जो इतनी तेजी से अपनी पार्टी का पक्ष रख रहे हैं तो वो अच्छी बात है, एक पार्टी के प्रमुख प्रवक्ता को रखना चाहिए। मगर मैं ये कहना चाहता हूं कि लगातार पूछ लीजिए, मेयर कब से इनका नहीं चुना गया है, जनता का आशीर्वाद कब से इनको नहीं मिला है, तो वो अपने आप जनता पर लक्षित कर देती है। अभी 2022 के चुनाव हुए, इन लोगों ने हर मुद्दे गिनाए, लेकिन सब लोगों ने माननीय योगी आदित्यनाथ जी के और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में भरोसा किया कि जनता के बीच में कोरोना से लेकर और अभी तक कौन खड़ा रहा, तो योगी जी कोरोना से पीड़ित होने के बावजूद जैसे ही ठीक हुए, वो पूरे प्रदेश का दौरा करके घरों में नहीं बैठे रहे, अखिलेश जी की तरह ट्वीट नहीं करते रहे, वो बाहर निकले, जनता से उनका सुख दुख पूछा, दवाई पूछा, खाना पूछा। और आज इस समय तक रामपुर में अभी चुनाव हुआ मयूरी जी, रामपुर की जनता से पूछा गया, इन लोगों ने बड़े आरोप लगाए, ये वोट नहीं देने दिया गया, ये करने दिया गया, लेकिन रिपोर्टर भाई आप ही के जो सहयोगी गए वहां उन लोगों ने पूछा तो मुस्लिम वर्ग ने कहा कि हमको मकान मिला, हमको अनाज मिल रहा है, आयुष्मान भारत में हमको जो है इलाज मिल रहा है, तो सब चीजें तो मिल रही हैं। हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज हम बना के दे रहे हैं, रेहड़ी पटरी वाले जो है उनको हम लोन की सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं जिससे अपना व्यापार सुचारू रूप से चला पाए। जो ये हर बुंदेलखंड में ये पानी की व्यवस्था नहीं कर पाए थे, आज हम 90% घरों में हर घर नल से ये जल का दे चुके हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश में हर जगह आज किसानों को हम लोग जो है ये उसकी गायों की बात कर रहे हैं, छुट्टा पशुओं की, हम लोगों ने उनको पैसा देने का काम किया है कि जितने जानवर उतना पैसा उनको देकर जो है लोगों को हम पशुओं को घर में रखने के लिए वो कर रहे हैं। जो अन्ना पशु वहां होते थे बुंदेलखंड में वो बहुत कम हो गए हैं, बहुत पहले पानी नहीं होता था, लोग छोड़ देते थे, आज हम पानी की व्यवस्था कर रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश में चतुर्दिक विकास इन लोगों ने बड़ा ही विध्वंस किया है, उसको हमको पटरी पर लाने में समय लगेगा और वो नगर निगम के चुनाव में जनता फिर से आशीर्वाद देकर हमको फिर 5 साल का कार्यकाल देगी और फिर वो जनता को हम उसका प्रतिफल देने के लिए तैयार हैं।
विवेक जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे बहुत देर से।
देखिए, दावों की बात होती है, बिल्कुल जब दावों की बात होती है तो सत्य उजागर होता है। मैं तो ये पूछ रहा हूँ, जब विकास कार्य इतने हुए थे 2 दिन में, जो गोरखपुर में मुख्यमंत्री जी के नगरीय क्षेत्र में जो जल भराव हुआ है, वो तस्वीरें कहाँ से आ रही हैं? नासा से आ रही हैं। सबसे बड़ी बात है वाराणसी काशी क्षेत्र जो है, मोदी जी का संसदीय क्षेत्र, जहां पे 100 करोड़ की मेट्रो परियोजना का बजट पास हुआ था बाकायदा, फिर उस बजट को बदला गया, उस परियोजना को बदल के रोपवे किया गया। वो रोपवे कहाँ है, कहाँ चल रहा है, बताइए मुझे। मैं जानना चाहता हूँ कि वो बजट 100 करोड़ रुपए गया कहाँ। ऐसे कई योजनाएं इनकी हैं, दुग्ध योजना, फिर इनकी सबसे बड़ी बात है कि नाविक योजना, जो निषाद योजना इन्होंने नाव के लिए चला रखी थी। भाई कोई योजना फलीभूत होती दिख नहीं रही है। निकाय चुनाव में चलिए सबसे जमीनी स्तर पे आ जाते हैं, गांव गली का मोहल्ले का चुनाव है ना। आप मुझे बस एक बात का जवाब दे दीजिए कि लखनऊ में पेयजल में अभी भी मिट्टी और बालू क्यों आ रहा है, और उसके लिए आपने अभी तक व्यवस्था क्यों नहीं करी?
जी।
कई बार डिबेट में ये विषय उठाया जा चुका है। उससे बड़ी बात आप मुझे बताइए कि जो बिजली है, बिजली अगर किसी बिजली विभाग में काम करने वाले कर्मचारी के नाम पे अगर आवंटित होती है तो उनको कुछ सब्सिडी मिलती है कर्मचारियों को, उसका लाभ उनके रिश्तेदार परिवार के लोग क्यों ले रहे हैं भाई? उस पर आप रोक क्यों नहीं लगाते? बिजली चोरी की बड़ी बातें होती है यहाँ पे। भाई कोई कर्मचारी है तो उसके परिवार, उसके बिजली का कनेक्शन का लाभ, उसके नाम का लाभ उसके परिवार के लोग क्यों ले रहे हैं, रिश्तेदार क्यों ले रहे हैं? ऐसे कई छोटे छोटे मुद्दे हैं जिसपे कि ये बात नहीं कर रहे हैं। ये केवल बातें करेंगे कि विकास हो गया, भाई कानून व्यवस्था की बात पे आ जाएंगे।
ठीक है सर, ये सब तमाम मुद्दे तो आपकी जनता देखेगी। ठीक है, ये सब तो जनता देखेगी। हमारे साथ चंद्रेश जी भी जुड़े हैं। चंद्रेश जी, आपके पास आऊंगी। अभी आपने तमाम मुद्दे उठाया, पिछले चुनाव में भी आप हमेशा से तमाम मुद्दों को उठाते आए हैं, लेकिन कांग्रेस से कहाँ चूक हो जा रही है? फिर चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो या कोई भी लोकल बॉडीज चुनाव हो, आपकी कितनी बड़ी चुनौती मान रहे हैं?
मैडम, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा चुना हुआ शासन व्यवस्था है और जनता का जो मत है हर राजनेता को उसे सरमाथे रखना चाहिए। जो आज चुनाव जीत रहे हैं वो पहले बहुत चुनाव हारे हैं और जो चुनाव आज हार रहे हैं वो पहले बहुत चुनाव जीते हैं। इसलिए जीत हार अपने जगह पे है, चुनाव लड़ना महत्वपूर्ण है।
तो सर जनता चुनती है, कोई तो वजह होगी ना हारने की।
और जब चुनाव आप लड़ेंगे, मैं बता रहा हूँ मयूरी जी, एक ही व्यक्ति आजीवन चुनाव नहीं जीत सकता, तो फिर तो राजतंत्र होता, एक ही व्यक्ति कुर्सी पर होता है। यही तो लोकतंत्र की अच्छाई है कि जनता जिसको पसंद करती है उसको वोट देती है, जिसको नहीं पसंद करती वोट नहीं देती। और जो चुनाव हार जाता है इसका मतलब ये नहीं कि जनता का विश्वास उसमें नहीं है, फिर भी वो जनता के कुछ लोगों का मत पाता है। कोई एक वोट से भी चुनाव हार सकता है, कोई 10,000 से भी चुनाव हारता है, कोई 1 लाख से भी चुनाव हारता है। तो चुनाव हारना जीतना अपने जगह पर है, लेकिन जो जनहित के मुद्दे हैं, मैंने कहा कि गांधी जी ने शासन के विकेंद्रीकरण का जो सपना देखा, हमारे संविधान निर्माताओं ने नीति निदेशक में आर्टिकल 40 में जो बातें कही, उस सपने को साकार करने का काम पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने किया। देश को 3 टियर पंचायत का मॉडल दिया, जिससे सरकार की योजनाओं को स्थानीय स्तर पर पहुंचाया जा सके। जनहित के जो मुद्दे हैं, जो स्थानीय मुद्दे हैं, उसको निराकरण स्थानीय स्तर पर किया जा सके। राजीव गांधी जी ने पंचायतों को सशक्त और मजबूत बनाने के लिए अनेक कदम उठाए और कांग्रेस पार्टी ने पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देकर उसे और अधिक सशक्त और मजबूत बनाया। आज पंचायतें भ्रष्टाचार की अड्डा हो गई। जब हम जनता के बीच जा रहे हैं तो हम ये बता रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने पंचायतों को सशक्तिकरण के लिए क्या-क्या कदम उठाए और वर्तमान में पंचायतों के क्या-क्या मुद्दे हैं। और हम लोग लगातार जनता का ध्यान मुद्दे की तरफ आकर्षित कर रहे हैं और जनता से अपील कर रहे हैं कि वो मुद्दे पर वोट दे। लोकल चुनाव लोकल मुद्दे पर होते हैं, इसमें प्रांतीय और राष्ट्रीय मुद्दे बहुत हावी नहीं होंगे।
जी।
कई जगहों पर निर्दल प्रत्याशी भी चुनाव जीतते हुए नजर आते हैं।
कई जगहों पर सत्ताधारी दल हारते हुए नजर आते हैं, कई जगहों पे कोई, मैं कह रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी को पूरे पूरे मीडिया में लगातार, अभी शाही जी ने कहा कि कांग्रेस बहुत कमजोर है, लेकिन कांग्रेस पार्टी इकलौती पार्टी है जो प्रत्येक वार्ड में उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ रही है।
जी सर बिल्कुल, लेकिन कांग्रेस अपने आप को कहाँ देख रही है निकाय चुनाव में, कितना आपको समर्थन मिलेगा?
और न सिर्फ हम चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि हमें आशा नहीं, पूरा विश्वास है कि जनता का ध्यान हम अपनी तरफ, मुद्दों की तरफ आकर्षित करेंगे। और इस बार उत्तर प्रदेश में एक बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है। निकायों में कांग्रेस पार्टी सरकार बनाने जा रही है।
निकायों में कांग्रेस पार्टी सरकार बनाने जा रही है, बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है।
अरे चंद्रेश भाई, दिन में सपने देखना बुरी बात नहीं है, लेकिन दिन में सोया नहीं जाता है, इसको कहा जाता है जब सोएंगे तो सपने देखेंगे। खुली आंखों से सपने देख रहे हैं आप। आप बताइए, जहां 2% भी वोट नहीं है, राष्ट्रीय मुद्दे हो, प्रदेश के मुद्दे हो, अभी एमएलए के चुनाव हुआ, 2% भी वोट नहीं पाए, पूरा अमला आपका जो है किस तरीके से लगा हुआ था मुद्दा बनाने में। हाथरस मुद्दा बनाए आप लोग फेल हो गए, लखीमपुर मुद्दा बनाए फेल हो गए, लड़की हूं लड़ सकती हूं, 50-50 लाख रुपया आप बांट रहे थे किसानों को, अच्छा लगा हमारे प्रदेश में कुछ पैसे आए, लेकिन अपने प्रदेशों में जाकर ना भूपेश बघेल साहब ने कोई पैसा किसी को दिया, ना तरन तारण के दलित युवक को दिया गया जिसकी मिट्टी से तेल डालकर जो है जला दिया गया था। लेकिन मेरा ये कहना है कि आपको के साथ जो है कुछ दिख नहीं रहा है। आपके राजनेता जो 2 सीट थी उस पर से भी अमेठी छोड़कर बहुत दूर सुदूर चले गए वायनाड, वो भी यहां से चुनाव हार चुके। तो जनता किसके ऊपर भरोसा करे? आपकी 2 सीटें हैं और दोनों लोग अपने व्यक्तिगत व्यवहार पर एमएलए हैं आज उत्तर प्रदेश में। विवेक भाई अगर कहें तो मैं मानता हूं कि विवेक भाई हमसे चुनाव लड़ रहे हैं और मजबूती से लड़ेंगे, क्योंकि वो प्रमुख विपक्षी दल है। कांग्रेस का तो कहीं नाम लेवा नहीं है। आप जैसे पुराने कार्यकर्ता अगर आज,
तो सर कांग्रेस को विपक्ष के रूप में नहीं देख रहे हैं क्या आप?
मैं वही कहने जा रहा हूं मयूर जी, चंद्रेश जी जैसे पुराने कार्यकर्ता जो इस दयनीय स्थिति में भी कांग्रेस का पक्ष रख रहे हैं, सलूट है इनको। लेकिन कांग्रेस का जब कोई नाम लेवा नहीं है, उसके बाद भी आकर जो है यहाँ पर जीतने का दावा और सरकार बनाने की बात कर रहे हैं, तो ये एक मुंगेरी लाल के हसीन सपने से भी ऊपर कोई चीज है, वो होगा। लेकिन कुल मिलाकर यहाँ के मतदाताओं का आशीर्वाद माननीय योगी आदित्यनाथ जी के ऊपर है, था और रहेगा। हम लोग फिर से सभी मेयर का चुनाव हम लोग जीत रहे हैं और आने वाले जब इसमें मतगणना में फिर से विजयी होकर हमारे सारे उम्मीदवार निकल कर आ रहे हैं।
जी ठीक है, आखिरी सवाल मेरा चंद्रेश जी से है। चंद्रेश जी, आपने अश्वनी जी को सुना, वो आपको विपक्ष के रूप में देख ही नहीं रहे हैं।
देखिए, अश्वनी जी सत्ताधारी दल के नेता हैं और उनको स्वाभाविक है कि जब हम सत्ताधारी दल के होते हैं तो हमारे बात करने का तरीका अलग होता है। मैं आशावादी आदमी हूँ और इस बार दसों के दसों mayor seat Bharatiya Janata party हारने जा रही है। ये हकीकत है। और जहां जहां बैलेट पेपर से चुनाव हो रहा है वो हर जगह भारतीय जनता पार्टी हारेगी। जहां ईवीएम से चुनाव हो रहा है वहां दो चार जगह भले जीत सकती है।
देखिए ईवीएम शुरू हो गया।
मेरा बस ये कहना है कि कौन क्या कह रहा है, अश्विन जी क्या कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी क्या कर रही है, उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है। हम सीधे जनता के बीच गए हैं, जनता के हित के मुद्दे को लेकर गए हैं, कांग्रेस की उपलब्धियों को लेकर गए हैं।
चंद्रेश जी, आपने ईवीएम पर सवाल खड़ा किया है, तो क्या लगता है ईवीएम पर भ्रष्टाचार हुआ है?
नहीं, हम तो वही सब बातें कुछ कर ही नहीं है, क्या हुआ है नहीं होगा वो तो अभी तो वोट पड़ रहा है।
नहीं, अभी आपने कहा कि ईवीएम से होगा तो भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है।
वोट मैंने ये कहा कि जहां बैलेट से चुनाव होगा वहां तो भारतीय जनता पार्टी हार ही रही है, जहां ईवीएम से होगा वहां भी हार रही है। दो चार ऐसे जगह होंगे जहां ईवीएम से चुनाव हो रहा है वहां जीत सकती है। वो हम किसी के ऊपर कोई आरोप वरोप नहीं लगा रहे हैं। जनहित के जो मुद्दे हैं, देखिए मैडम क्या है कि राजनीतिक बयानबाजियां अपने जगह पे हैं, निकायों के मुद्दे क्या हैं? क्या जल जमाव की समस्या निकायों में नहीं है? पानी निकासी की समस्या नहीं है? मच्छर मलेरिया की समस्या नहीं है? कुत्ता आवारा पशुओं की समस्या नहीं है? और इन समस्याओं से निजात पाने के लिए निकायों में कितने काम हुए हैं? कांग्रेस पार्टी ने जब 18 विषय दिया, 74वें संविधान संशोधन द्वारा नगरीय निकाय को संवैधानिक दर्जा दिया, तो उसको लेकर एक सपना होगा। उस सपने को कहां तक साकार किया गया? क्या निकायों में भ्रष्टाचार नहीं है? अश्विनी जी भले कह रहे हैं, देखिए अश्विनी जी भी उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, बखूबी ये परिस्थिति के बारे में जानते हैं कि ग्राम पंचायतों की क्या स्थिति है, निकायों की स्थिति है, वार्ड की क्या स्थिति है। भ्रष्टाचार का अड्डा है, पंचायत प्रधान मालामाल हो रहा है, वार्ड का मेंबर मालामाल हो रहा है, पार्षद मालामाल हो रहा है, मेयर मालामाल हो रहा है।
जी ठीक है, ठीक है चंद्रेश जी, थोड़ी वक्त की कमी है हमारे पास, जल्दी से अपनी बात खत्म कर दीजिए।
सिर्फ उपेक्षित कोई है तो जनता है। आप न स्वीकार करिए, अलग विषय है, लेकिन अपने हृदय पर हाथ रखकर पूछिए कि पंचायतें भ्रष्टाचार के अड्डा है कि नहीं है, निगम भ्रष्टाचार का अड्डा है कि नहीं है।
जी ठीक है, ठीक है। विवेक जी से आखिरी कमेंट ले लेते हैं, बहुत देर से कुछ कहना चाह रहे हैं।
आप अपने अंतरात्मा से पूछिए, जवाब मिल जाएगा।
विवेक जी, आखिरी कमेंट।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि कांग्रेस के साथ समस्या क्या है। कांग्रेस एक राष्ट्रीय स्तर की राजनीतिक पार्टी, प्रियंका गांधी जी उसकी नेतृत्व करता, राहुल गांधी जी नेतृत्व करता, लेकिन सबसे बड़ी बात है हमेशा शॉर्टकट मारने के चक्कर में लगे रहते हैं। भाई, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में आज यही एक सत्ता दल के सांसद को षड्यंत्र के घेरे में लेने का प्रयास किया जा रहा है। प्रियंका गांधी जी पहुंची थी संवेदना सांत्वना व्यक्त करने। आप मुझे बताइए, प्रियंका गांधी के निजी सचिव के ऊपर क्या आरोप है? बेटी हूं लड़ूंगी, बेटी हूं लड़ सकती हूं, उनके निजी सचिव जो है संदीप सिंह, उनके ऊपर तो खुद ही महिलाओं को आरोप अपमानित करने के आरोप लगे हुए हैं।
वो भी तो गए थे।
बिग बॉस फेम ने भी उनके ऊपर एक आरोप लगा रखा है, इन्हीं की पार्टी की है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि षड्यंत्र की राजनीति करने वाले सत्ता में कैसे बने रहेंगे, आप बताइए। ये हमेशा शॉर्टकट ढूंढते रहते हैं। आज उत्तर प्रदेश में देखिए, राजनीतिक शिष्टाचार, एक मर्यादित राजनीतिक शिष्टाचार भी अपनी जगह होती है। कहीं ना कहीं आज जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में एक बड़े चेहरे को न्यूट्रलाइज करने का, जो कि विपक्षी, जो कि सत्ता पक्ष के लिए हम लोग के लिए चुनौती है, मुख्यमंत्री के दावेदार हो सकते हैं आने वाले समय में, उनको जिस तरह से षड्यंत्र के माध्यम से न्यूट्रलाइज करने के लिए ये लोग प्रयासरत है, यही स्थिति है कि कांग्रेस हमेशा अपने जमीन को खो देती है।
जी ठीक है विवेक जी,
कांग्रेस भरोसा नहीं जीत पा रही है लोगों का।
ठीक है, आप सभी पैनलिस्ट का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान हो रहा है और मतदान को देखते हुए सुरक्षा के भी व्यापक इंतजाम किए गए हैं। मतदाता लगातार अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें सुबह से ही मतदान की प्रक्रिया शुरू हुई थी जो शाम 6 बजे तक चलेगी। बता दें पहला चरण है जिसमें भाजपा के मंगलेश श्रीवास्तव हैं और कमला निषाद सपा से हैं। गोरखपुर की मेयर प्रत्याशी है ये। वहीं बसपा से नवल किशोर नाथानी है और नवीन सिन्हा कांग्रेस से हैं। बता दें कि ये मुकाबला बड़ा ही दिलचस्प माना जा रहा है। ये गोरखपुर मेयर प्रत्याशी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जहां मंगलेश श्रीवास्तव भाजपा से दांव पर है, वहीं कमला निषाद सपा से मैदान में उतरी हुई हैं और नवल किशोर नथानी बसपा से हैं, वहीं कांग्रेस से नवीन सिन्हा हैं। बता दें ये लड़ाई बड़ी ही दिलचस्प मानी जा रही है। उमेश चंद्र गणेश भाजपा से हैं, वहीं अजय श्रीवास्तव सपा से हैं और सईद अहमद बसपा से हैं और प्रभा शंकर मिश्रा कांग्रेस से मैदान में उतरे हुए हैं। ये प्रयागराज से मेयर प्रत्याशी अपने स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। वहीं वाराणसी से मेयर प्रत्याशी हैं अशोक तिवारी भाजपा से हैं, ओपी सिंह सपा से मैदान में उतरे हुए हैं, वहीं सुभाष चंद्र मांझी बसपा से उतरे हुए हैं और अनिल श्रीवास्तव कांग्रेस से मैदान में उतरे हुए हैं।
वहीं मुरादाबाद मेयर प्रत्याशी हैं, जिसमें भाजपा से विनोद अग्रवाल मैदान में उतरे हुए हैं, रईसुद्दीन सपा से उतरे हुए हैं, वहीं मोहम्मद यामीन बसपा से उतरे हुए हैं और रिजवान कुरैशी कांग्रेस से मैदान में उतरे हुए हैं। कामनी राठौर भाजपा से उतरी हुई हैं। फिरोजाबाद से बता रहे हैं आपको, मसरूफ फातिमा सपा से उतरी हैं और रुखसाना बसपा से उतरी हुई हैं, वहीं नजहत कांग्रेस से उतरी हुई हैं। कामनी राठौर भाजपा से दाव खेल रही हैं, वहीं मसरूफ फातिमा सपा से हैं और रुखसाना बेगम बसपा से हैं और नजरत अंसारी कांग्रेस से उतरी हुई हैं। हेमलता दिवाकर भाजपा से हैं, वहीं जूही प्रकाश सपा से हैं और लता बसपा से और लता कुमारी कांग्रेस से मैदान में उतरी हुई हैं। आगरा में यह प्रत्याशी आपको बता रहे हैं, जहां हेमलता दिवाकर भाजपा से मैदान में है, वहीं जूही प्रकाश सपा से हैं और लता बसपा से उतरी हुई हैं, वहीं लता कुमारी कांग्रेस से मैदान में है। लखनऊ की मेयर प्रत्याशी आपको बता दें सुषमा खरकवाल बीजेपी से हैं और वंदना मिश्रा सपा से हैं और शाहीन बानो बसपा से हैं, वहीं संगीता जायसवाल कांग्रेस से मैदान में उतरी हुई हैं। सहारनपुर मेयर प्रत्याशी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहां अजय कुमार भाजपा से उतरे हुए हैं, नूर हसन आलम सपा से हैं और खतीजा बसपा से हैं, वहीं प्रदीप वर्मा कांग्रेस से मैदान में हैं। मथुरा मेयर प्रत्याशी आप देख सकते हैं विनोद अग्रवाल भाजपा से उतरे हुए हैं, वहीं तुलसीदास शर्मा सपा से हैं और राजा बसपा से उतरे हुए हैं, राजकुमार रावत कांग्रेस से हैं। विनोद अग्रवाल भाजपा से उतरे हुए हैं, तुलसीदास शर्मा सपा से हैं, राजा मोहम्मदी बसपा से उतरे हुए हैं, वहीं राजकुमार रावत कांग्रेस से मैदान में है। झांसी में प्रत्याशी आप देख सकते हैं बिहारी लाल आर्य भाजपा से मैदान में है, वहीं रघुवीर चौधरी सपा से हैं और भगवान दारू फूले बसपा से हैं और अरविंद कुमार कांग्रेस से मैदान में उतरे हुए हैं। झांसी में प्रत्याशी आप देख सकते हैं बिहारी लाल आर्य भाजपा से उतरे हैं, रघुवीर चौधरी सपा से हैं, वहीं भगवान दास फूले बसपा से हैं और अरविंद कुमार कांग्रेस से उतरे हुए हैं। अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए prime TV के साथ। नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।